हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम करेंगे Jammu Kashmir CURRENT AFFAIRS का सेकंड पार्ट। पहले पार्ट में हम लोगों ने जितने इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो पूछे जा सकते हैं उनको कवर करवाया है। कुछ नए क्वेश्चंस या कुछ क्वेश्चन जो स्किप हो गए थे उनको हम लोग आज इस क्लास में कवर करेंगे। तो दो, जो लोग इस चैनल पे नए हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आज है अष्टमी और सभी लोगों को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। आज के दिन यानी कि 22 तारीख को ही आपका VLW का जो Panchayat Secretary का मॉक टेस्ट 11 जो है वो अपलोड हो चुका है। आप लोग इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं TRIPLE S की ऐप को डाउनलोड करके। 24 तारीख को या 23 तारीख शाम को हम लोग आपको इन्फॉर्म कर देंगे, तब हम लोग क्या करेंगे इसका प्रॉपर एनालिसिस कि इसका क्या कट ऑफ रहता अगर यही एग्जाम होता तो। अब से जितने टेस्ट होंगे उसके ठीक 2 दिन बाद आप लोगों को एनालिसिस वीडियो जो है वो मिल जाएगा। अगर आप लोग ये लेना चाहते हैं तो आप लोग हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे आप लोग इन्हें अवेल कर सकते हैं। यहाँ पे अब जो रिसेंट पैटर्न जो आएगा आप लोगों का जो Jkssb कंडक्ट करवा रही है उसी को ध्यान में रख के हम लोग ये टेस्ट सीरीज जो है वो बना रही है। O M R based pattern के ऊपर ही सब रहेगा, तो आप लोग इसको अगर लेना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले अगर मैं बताऊं Jammu Kashmir के CURRENT AFFAIRS को लेके, तो दो न्यूज़ यहाँ पे रिसेंट अभी आई थी, जिसमें अगर पहली बात करूँ तो लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है हमारे Jammu Kashmir के, उन्होंने सीआरपीएफ का एक वुमेन बाइक एक्सपीडिशन जो है उसको श्रीनगर से शुरू करा। अब उसका नाम क्या था? उसका नाम था ये, यशस्विनी। अब ये जो यशस्विनी शुरू हुआ है यहाँ से, देखो यहाँ पे दो क्वेश्चंस बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है कि ये जो वुमेन बाइक एक्सपीडिशन था ये किसका था? इंडियन आर्मी का था, सीआरपीएफ का था, नेवी का था? क्योंकि अभी थोड़े टाइम पहले हम लोगों ने देखा था लद्दाख के लिए जो करा है जूले लद्दाख करके लॉन्च करा है, वो नेवी ने करा था। तो ये जो डेटा है ये आपको याद रखना है, सीआरपीएफ के द्वारा ये करा गया था। यशस्विनी जो है इसका नाम रखा गया था। जितनी भी आप यहाँ पे देख सकते हैं सारी वुमेन बाइक राइडर्स आपको देखने को मिलेंगी और ये कहाँ से हुआ है इसको भी आपको याद रखना है। इसके अलावा जीआई टैग की अगर मैं बात करूं तो Jammu Kashmir में इस साल ही अभी तक 3 जो है वो मिल चुके थे। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था। एक तो था हमारा बसोली पेंटिंग्स को मिला है। बसोली पेंटिंग्स आपकी कहाँ पे है? कठुआ में है, वहां से मिला है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो हमारा जो भद्रवाही राजमा थे, भद्रवाही राजमा को भी जीआई टैग जो है वो मिल चुका है, डोडा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। और थर्ड जो था वो था सुलई हनी। अब ये कहाँ से है? तो ये था हमारा रामबन से। वहीं अगर हम बात करें ठीक थोड़े टाइम बाद ही आपका जो बसोली पश्मीना है उसे भी जो है जीआई टैग से अब यहाँ पे जो है इसे ये मिल चुका है। 10 साल के लिए जो ये जीआई टैग है ये वैलिड रहते हैं। तो Jammu Kashmir में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको ये मिल चुका है। कुछ प्रोडक्ट्स आपको याद रखने हैं जिनके लिस्ट में यहाँ पे आपको बता दूं, बसोली पश्मीना जो वुलन प्रोडक्ट्स हैं उसे ये मिल चुका है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे तो आ, कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जिनको रिकमेंड करा गया था, तो आपको ये सब याद रखने हैं कि कौन सा प्रोडक्ट किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है। हो सकता है आपको मैच द फॉलोइंग के फॉर्म में ये देखने को मिल जाए। आ, तो यहाँ पे याद रखना मुश्कबुच्ची जो राइस था वो कहाँ से बिलोंग करता है, वो अनंतनाग से करता है। भद्रवाही राजमा को भी जीआई टैग जो है वो मिल चुका है, डोडा से ही बिलोंग करता है। अनारदाना जो है रामबन का, और जल्दी शायद से इन्हें भी मिल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट एक और है, वो है चिलकरी वुडक्राफ्ट राजौरी से, और कलाड़ी उधमपुर का जो प्रोडक्ट है, और सुलई हनी रामबन। ये सारे प्रोडक्ट्स आपको याद रखने की कौन सा प्रोडक्ट किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है। इन सब के अलावा एक होमवर्क नोट करिएगा, लद्दाख में जो है जीआई टैग मिला था एक प्रोडक्ट को, आपको बताना है कि वो प्रोडक्ट कौन सा था। वो जब पसोली पेंटिंग्स को मिला था, अब वहां पे ये जीआई टैग इस प्रोडक्ट को भी मिला था, तो आपको ये बताना है कि कौन सा प्रोडक्ट था जिसको जीआई टैग से सम्मानित करा गया था। नेक्स्ट पे अब बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। Jammu कश्मीर का दवार विलेज जो है, जो गुरेज बांदीपुरा में आपको देखने को मिलता है, उसे सम्मानित करा गया है बेस्ट टूरिज्म विलेज के साथ। और ये आज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। बेस्ट टूरिज्म विलेज जो है ये प्रॉपर इवैल्यूएशन करी गई थी काफी सारे विलेजेस की, और 35 विलेजेस ऑल ओवर इंडिया जो है उन्हें सम्मानित करा गया है बेस्ट टूरिज्म विलेज के कैटेगरीज में रखा गया है। और गोल्ड कैटेगरी की अगर हम बात करें तो उसमें Jammu कश्मीर का दवार विलेज जो है ये भी आया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा मैंने आपको लास्ट लेक्चर में दो चीज़ें और बताई थी, जिसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताया था कि कुछ पंचायत ऐसी थी जो पहली पंचायत की रैंकिंग्स जो थी जो रिलीज करी गई थी, उसमें Jammu कश्मीर से जो टॉप पे थी वो थी आपकी सैयदपुरा। ठीक है, सैयदपुरा किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये श्रीनगर में आपको देखने को मिलेगी। सैयदपुरा हरवान पंचायत थी, ये बेस्ट पंचायत है Jammu कश्मीर की, रैंक वन पे रही थी। सेकंड रैंक पे थी आपकी पल्ली विलेज जो है, पंच पल्ली पंचायत जो है, तो ये पल्ली पंचायत जो है ये कहाँ पे है, सांबा में, और ये ऑलरेडी न्यूज़ में था। आपका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए थे यहाँ पे, रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर चलने वाला पहला विलेज बना था ये इंडिया का। तो यहाँ पे ये दो चीज़ें याद रखना, पंचायत की रैंकिंग्स में भी आपको याद रखना है, और अगर टूरिज्म विलेज का पूछा जाएगा तो यहाँ पे दवार विलेज जो गुरेज बांदीपुरा में है, इसको याद रखना, ये पहले पर आए। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता है कि दो अक्टूबर के दिन बहुत सारी जगहों पे इवेंट करे गए थे स्वच्छता को लेके। वैसे ही Jammu कश्मीर में भी इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, जिन्हें आप यहाँ देख रहे हैं वो है कैप्टन बाना सिंह जी। इनको जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है वॉर अगेंस्ट वेस्ट का, जो कि पॉल्यूशन के अगेंस्ट चलाई जाएगी, और जो वेस्ट मटेरियल रहता है, जो स्वच्छ स्वच्छता के लिए अगर हम बात करें तो इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है Jammu कश्मीर में। अब कैप्टन बाना सिंह है कौन? अब कैप्टन बाना सिंह के बारे में अगर आप लोगों को पता है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। अगर आप लोगों को इनके बारे में नहीं पता तो आपको इनके बारे में थोड़ा सा मैं यहाँ पे बता देता हूँ। कैप्टन बाना सिंह पदम परमवीर चक्र अवार्डी हैं। ये इंडियन आर्मी में थे। जब सियाचिन ग्लेशियर की अगर हम बात करें उस पे जो कंट्रोल लिया गया था पाकिस्तान फोर्सेस से वापस लिया गया था, किस मिशन के तहत करा गया था, किस ऑपरेशन के तहत करा गया था, तो उस ऑपरेशन का नाम भी याद रखिएगा। उस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन राजीव। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल इन्होंने यहाँ प्ले करा था और सियाचिन ग्लेशियर में ही एक जगह का नाम जिसको इन्होंने कैप्चर करा था उसका नाम बाना टॉप के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ से आप लोग रिलेट कर सकते हैं कि ये कितने इंपॉर्टेंट थे उस समय। और इन्होंने ये कहा था कि मैंने ज़िंदगी अपनी अगर जो है इंडिया में पहले दुश्मनों के खिलाफ लड़ने में दी है, अब मैं वेस्ट के खिलाफ और पोल्यूशन के खिलाफ लड़ने के लिए, इन्वायरमेंट के लिए यहाँ पर लड़ूंगा। तो ये नाम याद रखिएगा कि किसे एम्बेसडर बनाया गया है यहाँ पे वॉर अगेंस्ट वेस्ट का, तो ये बनाया गया है कैप्टन बाना सिंह जी को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, Jammu कश्मीर में अभी नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा जू जो है वो ओपन करा गया है, उसका नाम क्या है? देखो यहाँ पे नाम से बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। इसका नाम जो है वो है जम्बू जू। ठीक है, जम्बू जू है ये जो जम्बो जू है, <clears throat> जम्बू है यहाँ पे। अगर मैं इसको यहाँ पे भी एक बार करेक्ट कर देता हूँ, आप अपने नोट्स में भी कर लेना। जम्बू जू है जो कि जम्बू लोचन के नाम पे रखा गया है। आ, ये आ, किस डिस्ट्रिक्ट में आता है? देखो डिस्ट्रिक्ट तो Jammu की आती है, लेकिन एग्जैक्ट जगह अगर बताऊं नगरोटा के पास आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये ओपन करा गया है और ये बहुत ही ज़्यादा बत्तीस सौ कनाल में बना हुआ है। आप लोग इस पर पूरा इसका एक राउंड भी नहीं लगा पाएंगे, इतना बड़ा ये है एरिया, बहुत ज़्यादा यहाँ पे कवर करता है, 162 हेक्टेयर का है। तो ये Jammu डिस्ट्रिक्ट में बना गया है जम्बू जू। किसके नाम पे बनाया गया है? तो जम्बू लोचन के नाम पे ये बनाया गया है, तो इसको आप लोग याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, Jammu कश्मीर ने अचीव कर लिया है 100% ओडीएफ प्लस मॉडल स्टेटस को। Jammu कश्मीर ने डिक्लेयर करा है यहाँ पे कि जो हमारे जे एंड के में अराउंड 6000 प्लस विलेजेस जो है, एग्जैक्ट अगर बात की जाए तो छियासठ सौ पचास जो विलेजेस है वो सब ओडीएफ प्लस मॉडल के अंडर आ गए हैं। ग्रामीण जो सेक्टर है एसबीएम ग्रामीण, क्योंकि ये क्वेश्चन आप लोगों को बता दूं इंपॉर्टेंट क्यों है आपके लिए, आपके जो VLW का एग्जाम है उसमें जो स्कीम्स मेंशन करी गई हैं लास्ट में, उसमें स्पेशली लिखा गया है एसबीएम। तो आपको यहाँ पे थोड़ा डेटा जो है एज इट इज याद रखना है। पहला क्या रखना है आपको, ये याद रखना है कि हमने लोगों ने कितने परसेंट जो टारगेट है उसको अचीव करा है, तो 100% टारगेट हम लोगों ने अचीव करा है। हमारा स्टेटस इसमें क्या है, तो हम लोग ओडीएफ प्लस मॉडल के अंडर आते हैं। तो यहाँ पे इसको दोनों चीज़ें याद रखनी है, आपको विलेजेस भी याद रखने हैं कि कितने विलेजेस ऐसे हैं जिनको डिक्लेयर करा गया है अंडर स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण की, ये ओडीएफ प्लस है, तो ये छियासठ सौ पचास है। बाकी डेटा आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, बट अब जैसे as it is specially mention है एचबीएम, तो आपको ये याद रखना पड़ेगा। थोड़ा सा इसको आप लोग कहीं पे लिख लेना नोट्स में। ये मैंने जितना इंपॉर्टेंट था आप लोगों के लिए उसको हमने यहाँ पे डाल दिया है, इसको आप लोग एक बार ध्यान से रीड जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। Jammu कश्मीर की जो एलजी है, उन्होंने एक कम्युनिटी रेडियो भी लॉन्च करा था जम्मू यूनिवर्सिटी में उसके फाउंडेशन डे के दिन। उसका नाम क्या रखा गया था? उसका नाम रखा गया था ध्वनि जम्मू यूनिवर्सिटी, या फिर आप ध्वनि जेयू भी इसको कह सकते हैं। और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, तो वो है 91.2 एफएम। देखो रेडियो स्टेशन की अगर बात करूं, ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन में आपका ये पार्ट आ जाता है, कंसिडर होता है। और रेडियो की अगर हम बात करें तो इस पर एक क्वेश्चन, अगर हम ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन की बात करें तो वहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया था अभी रिसेंटली एग्जाम में, वो ये पूछा गया था कि जम्मू कश्मीर की पहली ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चली थी। तो ये क्वेश्चन जो है ऑलरेडी एक बार पेपर में पूछा जा चुका है, तो ये क्वेश्चंस भी CRENT AFFAIRS की फॉर्म में आपको देखने को मिल सकते हैं, तो इसको यहाँ पे याद रखना। एक इवेंट जो था सेलिब्रेट करा गया था कुपवाड़ा में, जिसका नाम था गुजर बकरवाल मेला, ये कुपवाड़ा में मनाया गया था। आ, इसके अलावा कुछ फेस्टिवल्स जो थे वो और आपको याद रखने हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो आता है वो आता है आपका वितस्ता फेस्टिवल। वितस्ता फेस्टिवल इंपॉर्टेंट क्यों है मैं आपको ये भी बता देता हूँ, क्योंकि आ, ये जो फेस्टिवल है ये शुरू हुआ था आपका चेन्नई में। चेन्नई में ये शुरू हुआ था। पेपर में डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि वितस्ता फेस्टिवल कहाँ पर शुरू हुआ था, तो ये चेन्नई में शुरू किया गया था, खत्म जो है खत्म हुआ था ये आपका श्रीनगर में। और नाम से कंफ्यूज हो सकते हैं, बट आपको ये याद रखना है स्टार्ट हुआ था चेन्नई में और एंड ये हुआ था आपका श्रीनगर में। इसके अलावा बहुत सारे फेस्टिवल थे, जैसे लेवेंडर फेस्टिवल की अगर बात करूं, लेवेंडर फेस्टिवल जो है पर्पल रेवोल्यूशन भी आप इसको कह सकते हैं, ये कहाँ पे हुआ है? ये डोडा में हुआ है आपका। डोडा में किस जगह पे हुआ है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। तो इस तरीके से बहुत सारे छोटे छोटे फेस्टिवल जो है वो बनाए गए हैं बहुत सारी जगहों पे, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट जो है वो मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। बाकी और भी काफ़ी सारे इवेंट्स थे जिसमें मैंने आपको जी ट्वेंटी के बारे में बताया। सबसे ज़्यादा अगर पूछा जा सकता है क्योंकि जी ट्वेंटी भी हम लोगों ने एक फेस्टिवल की तरह ही मनाया था। कश्मीर में जो हुई थी वो हुई थी हमारी थर्ड टूरिज्म मीटिंग हुई थी, <clears throat> वो हुई थी हमारी श्रीनगर में। और अगर सेकंड या फर्स्ट पूछा जाएगा कभी एग्जाम में तो सेकंड हुई थी हमारी सिलीगुड़ी में, सिलीगुड़ी में। और जो फर्स्ट एडिशन हुआ था वो हुआ था रन ऑफ कच्छ में। अब यहाँ पे साथ ही साथ एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि सिलीगुड़ी कहाँ पे है, तो वो है वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल की एक जगह है जो कि यूनेस्को हेरिटेज साइट में भी आई है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है शांतिपीठ। ये फोर्टी फर्स्ट यूनेस्को हेरिटेज साइट बनी है। और अगर आपसे पूछा जाएगा फोर्टी सेकेंड कौन सी है, तो वो है होयसला टेम्पल्स।
कमेंट बॉक्स में लिख के बताना कि होयसला टेम्पल्स है कहाँ पे है, ठीक है। और रन ऑफ कच्छ आपको पता है गुजरात में है। गुजरात से जो थी वो थी फोर्टियथ यूनेस्को हेरिटेज साइट, जिसका नाम था आपका धोलावीरा। तो ये जो थोड़ा सा डेटा है इसको याद रखना, ये ऐसा है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, कहीं ना कहीं आपको देखने को जरूर मिल ही जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट पे बात करते हैं। <clears throat> दो फेमस पर्सनैलिटीज हैं जिनका निधन हुआ है, Jammu कश्मीर से बिलोंग करती हैं। पहला नाम आ जाता है यहाँ पे वेद कुमार घई जी का। वेद कुमार घई की अगर हम बात करें, बहुत फेमस संस्कृत स्कॉलर हैं, इनको भी बहुत प्रेस्टिजियस अवार्ड जो है वो मिल चुके हैं। पहला पॉइंट यहाँ पे आपको डायरेक्ट ये पूछा जाएगा कि वेद कुमार घई किस लैंग्वेज में काम करते थे या किस लैंग्वेज में लिखती थी। तो ये याद रखना, वेद कुमारी घई जो है ये एक बहुत फेमस संस्कृत के जो स्कॉलर हैं वो थी। Jammu यूनिवर्सिटी में ये काम करते थे, वहाँ पे ये स्कॉलर थे। तो यहाँ पे इनका नाम याद रखना, संस्कृत डिपार्टमेंट जो है Jammu यूनिवर्सिटी में वहाँ पे ये काम करते थे और बहुत ही प्रेस्टिजियस रिकग्नाइजेशन इसको यहाँ पे जो है वो मिली है। इन्हें पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित करा गया है। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। पद्मश्री फोर्थ हाईएस्ट जो है हमारा सिविलियन अवार्ड है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो साहित्य अकेडमी अवार्ड विनर जो थे और काफ़ी एक वेटरन जर्नलिस्ट थे Jammu कश्मीर के, गुलाम नबी ख्याल जी, इनका निधन हुआ है। तो पेपर में देखो ऑबिचुरीज के क्वेश्चन Jammu कश्मीर की अगर बात करूं तो अभी तक नहीं पूछे जाते, बट सेंट्रल लेवल एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि कौन सी फेमस पर्सनैलिटी किस फील्ड से रिलेटेड थी। तो ये दो फेमस पर्सनैलिटीज थी जिनका भी रिसेंटली निधन हुआ है। इन दोनों के नाम आपको याद रखने हैं कि ये कौन सी फील्ड से बिलोंग करते हैं। तो गुलाम नबी ख्याल जी जो थे वो जर्नलिस्ट थे, ठीक है, और जो वेद कुमारी घई हैं वो एक संस्कृत स्कॉलर हैं। अगर मैं अब यहाँ पे बात करूँ साहित्य अकादमी की ही, तो साहित्य अकादमी अवार्ड्स की अगर बात करूँ तो इस साल Jammu कश्मीर से कुछ लोगों को इस अवार्ड से सम्मानित भी करा गया है। साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार से सम्मानित करा गया है और बाल पुरस्कार से सम्मानित करा गया है। नाम मैं आपको बता देता हूँ, एक का नाम थे धीरज बिस्मिल जी, इनको याद रखना। धीरज बिस्मिल जो है डोगरी लैंग्वेज में लिखते हैं। किस चीज़ के लिए इनको ये मिला है या किस बुक के लिए इनको मिला है, तो उनकी बुक थी आलरा, ठीक है, जिसका मतलब होता है नेस्ट। अगर हम बात करें दूसरी, वो है निगत नासरीन जी, इन्हें भी इससे सम्मानित करा गया है। इन्होंने जो आ, काफ़ी सारी पोइम्स लिखी हैं कश्मीरी लैंग्वेज में लिखी हैं और इनकी डेब्यू बुक के लिए ही इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित करा गया है। नाम मैं वापस से लूंगा, आप लोग फिर से कश्मीरी का मेरी मजाक ना उड़ाइएगा। ललय निलवात चले वना जहन इनकी किताब थी। और तीसरे नाम आपको याद रखने हैं वो है बलवान सिंह जमोरिया जी, सांबा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं और इनकी जो बुक है उनका नाम था कंजका, तो जिसके लिए इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित करा गया है। युवा पुरस्कार से सम्मानित करा गया है इन्हें। और इस बार बाल पुरस्कार जो था कश्मीरी लैंग्वेज में नहीं दिया गया है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग।
जो चीज़ें आपको बता दूं Jammu कश्मीर से बिलोंग करती हूँ जो वर्ल्ड में पहली सबसे बड़ी फेमस हो जाती है तो उनको याद रखना। अब अगर यहाँ पे एक बात करते हैं, एक सिडार ट्री जो है वो मिल पाया गया है, कहाँ पे मिला है ये, तो ये मिला है डोडा डिस्ट्रिक्ट में। और ये कहा जा रहा है ऑफिशियल्स के द्वारा कि दुनिया का लार्जेस्ट और सबसे पुराना ऐसा पेड़ है। तो ये अपने आप में आप लोग देख सकते हैं, जब आपके किसी क्वेश्चन में इस तरीके की लैंग्वेज यूज हो जाती है तो वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि दुनिया का ओल्डेस्ट जो ट्री है वो कहाँ पे मिला है या कहाँ पे है। अगर मान लीजिए डायरेक्ट पूछा जाएगा तो याद रखना डोडा डिस्ट्रिक्ट में या बलेसा फॉरेस्ट रेंज में ये पाया गया है और ये पाया गया है चांती बेला के द्वारा। तो इनको ये बस इतना आप लोग याद रखें, 54 फीट ट्रंक है और 35 फीट ब्रेस्ट डायमीटर इसका ये कहा जा रहा है। और ये सबसे बड़ा पेड़ आ, कहा जा रहा है जो आ, पाया गया है डोडा डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट पे बात करते हैं, हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में भी Jammu कश्मीर की कुछ फेमस बेटियों की बात करी थी जिन्होंने Jammu कश्मीर का नाम बहुत ज़्यादा रोशन किया है। उन्हीं में एक नाम है यहाँ पे आलिया मीर का। आलिया मीर Jammu कश्मीर की पहली वुमेन बनी है जिन्हें वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड मिला है और कश्मीर की पहली वुमेन है जिन्होंने जो काम करते हैं वाइल्ड लाइफ एसओएस ऑर्गेनाइजेशन के लिए। और यहाँ पे इनका नाम याद रखना, पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि इस साल वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड किसको मिला है, तो वो ये मिला है आलिया मीर को। इनके अलावा हम लोगों ने कुछ नाम और डिस्कस करे थे, जिसमें सबसे पहला नाम आपको बता दूं वो है आपका हनाया निसार का। ये कौन सी स्पोर्ट्स से बिलोंग करती हैं? हनाया निसार की अगर मैं बात करूं तो ये मार्शल आर्ट की एक काफ़ी फेमस प्लेयर हैं जिन्हें प्रधानमंत्री के द्वारा राष्ट्रीय बाल पुरस्कार मिला था। उसके अलावा अगर हम बात करें आफरीन हैदर की हम लोगों ने बात करी थी। आफरीन हैदर जो है ये पहली एथलीट है Jammu कश्मीर से जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता था कायरोगी में। तो ये आप लोग याद रखना, टाइक्वांडो प्लेयर हैं। इनके अलावा एक और नाम था वो था जायसा अख्तर। जायसा अख्तर क्या है, ये बेसिकली क्रिकेटर हैं और ये पहली विमेन जो क्रिकेटर लीग हुई थी अभी, विमेन प्रीमियर लीग, उसमें एकमात्र क्रिकेटर थी Jammu कश्मीर से विमेन जो इन्होंने पार्टिसिपेट करा था। तो ये तीन नाम भी आपको याद रखने हैं और इनके साथ साथ आपको आलिया मीर का नाम भी याद रखना है। और एक और नाम आप यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा, बिल्किस मीर का। बिल्किस मीर जो है ये इंडियन पहली इंडियन वुमेन बनी है और Jammu कश्मीर से पहली ही है ये भी, जिन्हें जज अपॉइंट किया गया है एशियन गेम्स के लिए। देखो एशियन गेम्स अभी हुई है रिसेंटली, एशियन गेम्स हुई कहाँ पे है, तो चाइना में इसको करा गया है। इस एशियन गेम्स में इस बार जो है क्रिकेट को ऐड करा गया था और क्रिकेट जो है जितना भी डेटा आप लोग देखते हैं ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में उसको ऐड किया गया है आईसीसी के द्वारा, जिसमें एक नो बॉल में 50 मारी गई है मंगोलिया के अगेंस्ट नेपाल के प्लेयर ने, तो वो भी ऐड करा है। लेकिन अब जो चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि 2028 में क्रिकेट ऑफिशियली ऐड हो चुका है आपके ओलंपिक्स में। तो ये एक सबसे बड़ी बात है, आ, ये आपको याद रखना है कि अब क्रिकेट जो है वो ओलंपिक्स में भी होगा 2028 में। होमवर्क के तौर पे लिख लेना कि 2028 में ओलंपिक्स होंगे कहाँ पे। और अब बात करते हैं बिल्किस मीर के ऊपर। बिल्किस मीर जो है इन्हें अपॉइंट करा गया है एज अ जज एशियन गेम्स के लिए, Jammu कश्मीर से बिलोंग करती हैं। ये पहली वाटर स्पोर्ट्स कोच है श्रीनगर की भी। और देखो जब भी ये पहला वर्ड आपको देखने को मिलता है तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये पहली ओलंपिक लेवल वुमेन कयाकिंग जो है कनाइंग प्लेयर है यहाँ पे कश्मीर रीजन की। तो यहाँ पे इनका नाम याद रखना कि ये कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करती हैं। पेपर में आपको डेफिनेटली इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो देखने को मिलते हैं और इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो कई बार पेपर में पूछे भी जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो जे एन जो Jammu कश्मीर के एलजी हैं उन्होंने forty fourth P S P B inter unit golf tournament शुरू लॉन्च करी है, इनॉग्रेट करी है श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में। और ये जो टूर्नामेंट है इसको ऑर्गेनाइज कौन करवा रहा है, तो इसको ऑर्गेनाइज करवा रही है ओएनजीसी यानी कि oil and natural gas corporation limited. तो ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS जो कि मुझे लगा कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो हम लोग इसको यहाँ पे कवर कर रहे हैं। तो आप लोगों को आई होप आज का लेक्चर पसंद आया होगा। मैक्सिमम हम लोगों ने पहले लेक्चर में ही कवर कर दिए थे, जो थोड़े से क्वेश्चंस बीच में नए ऐड हुए थे आ, या जो रह गए थे जो पूछे जा सकते थे उनको हम लोगों ने आज यहाँ पे कवर कर लिया है। और अब जो जो CURRENT AFFAIRS आते जाएंगे उस पर हम लोग एक छोटा छोटा लेक्चर ही लेके हर महीने दर महीने इसको कवर करते जाएंगे। आई होप आपको आज का लेक्चर पसंद आया है। अगर आपको आज का लेक्चर पसंद आया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको तैयारी करनी है इन एग्जाम्स के लिए तो अगर आप लोग आज ये कोड यूज़ करते हैं तो आपको 35% डिस्काउंट मिल जाएगा। वैसे ही हमारे कोर्सेज जो हैं वो बहुत कम रेट पे अफोर्डेबल पे आप लोगों के लिए अवेलेबल रहते हैं, बट उस पर भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और जो बच्चे VLW की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों का ये जो टेस्ट है ये लाइव हो चुका है, आप इसको अटेम्प्ट करें। आप लोगों का एक प्रॉपर कट ऑफ जो है वो आएगा। देखते हैं कितने बच्चे इसके अब हर जो 10 टेस्ट होंगे अपकमिंग उसमें हम लोग कोशिश करेंगे कि एक एक चीज़ को हम अपनी इंप्रूव करें। और अगर आज मान लो आप 60-70 पे स्टैंड कर रहे हो तो किस तरीके से इसको हम लोग पेपर तक आते आते 15 से 20 नंबर और बढ़ा दें। तो ऑल द वेरी बेस्ट सबको, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। नेक्स्ट जो हमारी लाइव क्लास चलेगी उसका टॉपिक मैंने आपको बता दिया, उसका टॉपिक का नाम है GK with special reference to Jammu and Kashmir. तो वो लाइव क्लास के लिए भी तैयार रहना, 10 प्लस उसका जो है पासिंग मार्क्स देंगे। तो मिलते हैं जल्दी, आज के लिए सिर्फ इतना ही। Bye bye, take care, all the very best, see you soon.